Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं आपको BOT course से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। BOT की फुल फॉर्म है Bachelor of Occupational Therapy और इस कोर्स में हमें फिजिकली और मेंटली चैलेंज पीपल को ठीक करने के बारे में बताया जाता है और इस कोर्स में हमें डेली एक्टिविटीज़ के द्वारा पेशेंट को ठीक करने के बारे में बताया जाता है। और इस वीडियो में हम इन टॉपिक्स पे बात करेंगे जो कि है कोर्स ड्यूरेशन और कोर्स एलिजिबिलिटी और एडमिशन प्रोसेस और इसके कुछ एंट्रेंस एग्जाम्स और इसकी कोर्स की फ़ीस और इसकी कोर्स की सिलेबस और BOT के कुछ टॉप कॉलेजेस और इस कोर्स को करके आप कौन-कौन सी जॉब कर सकते हैं और आप कितनी अर्न कर सकते हैं, इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो अब ज़्यादा देर ना करते हुए अब इस कोर्स के बारे में बताना स्टार्ट करते हैं। इस कोर्स की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपने ten plus two P C B से किया हो और आपके प्लस टू में मिनिमम 50 टू 60% मार्क्स होने ही चाहिए, तभी आप इस कोर्स को करने के लिए एलिजिबल हैं। और अब बात करते हैं इसके एडमिशन प्रोसेस की, तो आपको इसके बहुत सारे कॉलेजेस मिल जाएंगे जहां आपको डायरेक्ट एडमिशन मिल जाएगा और इसके लिए कुछ एंट्रेंस एग्ज़ाम भी कंडक्ट करवाए जाते हैं और ये एंट्रेंस एग्ज़ाम आप यहाँ देख सकते हैं। और अब बात करते हैं इस कोर्स को करने के लिए आपको कितनी फ़ीस पे करनी होगी। आपको इसके लिए मिनिमम 15,000 टू 80,000 पर ईयर की फ़ीस पे करनी होगी और ये कॉलेज टू कॉलेज वेरी करता है। और अब बात करते हैं इस कोर्स में आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ने को मिलेंगे। फर्स्ट ईयर में आपको एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री और साइकोलॉजी और Occupational Therapy के बारे में बताया जाएगा। और सेकेंड ईयर में आपको पढ़ना होगा फार्माकोलॉजी, साइकोलॉजी, Occupational Therapy और माइक्रोबायोलॉजी और पैथोलॉजी और बायोस्टैटिक्स और डेवलपमेंट और ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी। और थर्ड ईयर में आपको पढ़ना होगा क्लिनिकल न्यूरोलॉजी, बायो इंजीनियरिंग और क्लिनिकल ऑर्थोपेडिक और occupational therapy in orthopaedics, neurology और Occupational Therapy इन रिहेबिलिटेशन। और फोर्थ ईयर में आपको पढ़ना होगा जनरल मेडिसिन, जनरल सर्जरी और डेवलपमेंट डिसेबिलिटीज़ और क्लिनिकल साइकोलॉजी और कम्युनिटी मेडिसिन एंड सोशियोलॉजी और occupational therapy in mental health और Occupational Therapy इन पेडियाट्रिक्स। और अब मैं आपको इसके कुछ टॉप कॉलेजेस और उनकी फ़ीस के बारे में बताऊंगा। इसका एक टॉप कॉलेज है मणिपाल यूनिवर्सिटी, जिसकी फ़ीस है 75,000 पर ईयर और सीएमसी वेलोर की फ़ीस है 85,000 पर ईयर और जामिया हमदर्द यूनिवर्सिटी की फ़ीस है 50,000 पर ईयर और गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी की फ़ीस है 80,000 पर ईयर और Swami Vivekananda national institute of rehabilitation training and research Cuttack की फ़ीस है 15,000 पर ईयर और Bihar college of physiotherapy and occupational therapy की फ़ीस है 25,000 पर ईयर और Pandit Deendayal Upadhyay institute of physical handicapped new Delhi की फ़ीस है 22,000 पर ईयर। और अब बात करते हैं कि इस कोर्स को करके आप कहाँ कहाँ काम कर सकते हैं। इस कोर्स को करके आप मेंटल हॉस्पिटल में काम कर सकते हैं, आप ओल्ड एज होम्स में काम कर सकते हैं, आप रिहेबिलिटेशन सेंटर्स में काम कर सकते हैं और आप मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल में काम कर सकते हैं और आप एनजीओ में काम कर सकते हैं। और ये कुछ टॉप रिक्रूटिंग ऑर्गेनाइजेशंस हैं, आप यहाँ देख सकते हैं।
और अब बात करते हैं इस कोर्स को करके आप कितनी सैलरी अर्न करेंगे। इस कोर्स को करके आप minimum thirty to forty thousand per month की सैलरी अर्न कर सकते हैं और ये आपके एक्सपीरियंस पे डिपेंड करता है कि आप कितना अर्न करेंगे। तो इसी के साथ मैंने आपको BOT Course से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी है और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपके डाउट का ज़रूर रिप्लाई करूँगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। और अगर आपको B P T, B V S C, B S L P, B S M S और बी एन वाई एस और बी एम एल टी कोर्स के बारे में जानना है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं, मैंने इस पे वीडियोस बनाई हुई हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो से थोड़ी भी इन्फॉर्मेशन मिली हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मेरी वीडियोस देखने को मिलती रहें।